ओम्यम् ब्रह्मा बरुणेंद्र रुद्रमरु तहस्तोनु अन्ति दिभ्यिस्तवैर बेदही सांग पदक्रमो पनिसरे गायंतियम् सामगा द्याना बस्थितत देगते नमन शापस्यंतियम् योगिनु यश्यान्तम्न बिदुह सुरा सुरगना देवायत समय नमह स्रीमत्चन्दन चर्चितो ज्वलबपु सुक्लांबरा मल्लिका माला लांकृत कुंडला प्रविलसन मुकता बली सुभिता सर्वज्यान निदान पुस्तक धरा रुद्राक्ष माला करा बागदेवी बदनाम बुजे बसतुमे त्रैलोक्यमाताचिरं मुकं करूति बाचालं पंगुम् लंगयते गिरिं यतक्रिपातमहं बंदे परमानंदमाधवं नमो भगबते तसमय व्यासाया मितते जसे यश्य प्रसादाद बक्षामी नारायन कथा मिमाम नारायनम नमसक्रेतिय नरंचै बनरोतमम देविम सरसुतिम व्यासम ततो जयमु दीरे तोम स्रीश्वस्थानि दे बेई नमहा अथ द्वितियो ध्यायह हे मुने अगियो संसार जलम्य हुदा भगबान विष्णु का नाभी बात सहस्रादल कमल उत्पन्न भयो तेस कमल मा बशी ब्रह्मा स्रिश्थी गार ने बिचार गर दे थी तेही अवसर मा भगबान विष्णु को काने एगुजी बात अत्यंत महा पराक्रमी मधु कैटमनाम का द्वि बीर उत्पन्न भये ती धैंत्याले जलम है संसार मा कहां गेचा भनी गुम्दा ब्रह्मा ब ब्रह्मा ले ये इस्त्वरी विष्णुलाई जागा गराई दीन होस भने र उनले ब्रह्मा को कश्ट बुजी भगवान विष्णुलाई जागा गराई दीन भगवान जागा भैर हिर्दाती मधु कैटमनाम देखी ततकाल युद्ध गर नागी सरे जिभ्या 5000 बर्ष सम्म जलमा युद्ध भायो तरा हार जित होन सके न अनि विष्णुले ये दान भो तिमी हरू पराक्रमी रहे छो मप्रसन न भायें के इच्छा छ तिमी लाई इच्छा भायको बर मागा भन्दा अहंकारी मधु कैटमने भने ये विष्णु एस महा युद्ध मा हामरो जीत भा पहिले बाचा गर औरक्रमा अनि म बर माग दाचु औरने धान भो तिमी ले जे मागे पने अबश्यात दीने छो भन्दे बाचा गरे पाचि विष्णु भागा मानले औरु बर क्ये मागा तिमी दुबई जाना लाई मामार दाचु मेरा हात बाट तीमी दुबई जाना मरा भने को सुनी मधो कैटावले भने हे विश्णू तीमी छली रहे छौू। कपट गरे रब बर मागेव बाचा हारे को हुनाले हामी दिन जौ। अबक्ये गर्ने भने विचार गर्धा सारा शन्षार जल मया देखी भने ए विश्णू हमी लाई जल नवायको स्थान मा मारा दैंत्य का तेस्ता कुराशोनी विश्णूले आपनू काखमा राखेर सजी लाई शिता दुबईलाई मारे तिने दैंत्य को बोशो शीत कालमा कुन कुन भने भूर्लोक भूबर लोक श्वर्लोक महरलोक अ चनलोक ृमाने ज connected का तलक अपया टलक अतलь वितल सूततलत अला रसातलं महातल पातल एटी तलका चंब मा अगंयोत शत्रत पुस्तित मबाँ धूबबाफ धरजात्रक मैद्रियप मुष्टार दियप। इद्व जिवा राजा राज गर्दबाक्स ऑचका एग्यों ऑप पने खुर्वराजां। समद्राली बेस्टिद्छा त्यां अतिधा राज गर्द अच्वा वग्र अनिर्त राज आखलेवा नेुट्स रेटीघता रता है या तक युच्वाण गंवा अच्छा ब्रसकार राज अच्वा आँर समीधिया, कोस्च इसको आकार कमल गट्टा जस्तेई छ एस मैं नौनोव हचार योजन का नौखंड अचन एस प्रकास श्रिष्टी गरी शकी अस्ट पर्वत स्रिष्टी गरे कुन-कुन भने सुमेरु पर्वत गंध मैं दन पर्वत डैलास पर्वत हिमालय पर्वत त्रिकूट पर्वत चित्रकूट पर्वत चंद्रान्थक पर्वत र चंद्रकूट पर्वत तेस पची प्राणी स्रिष्टी गरुभने र महादेब को तपशागरे दिव्य 12-1000 बर्षा इस महारे प्रकंत्र भयर ब्रह्मन तिम्रो तपशालेमा प्रसन्द भयें बरम आगभन्ने आग्यां भय को शुनी ब्रह्माले अनेक उपचारली शिवा को पुजागरी स्तुति गारना लागे हे इस्वर आफैंले अनेक ब्रह्मान्द को रचनागरी आपनी मायामा भुली रहेका यस्ता हजुर लाई कोटी-कोटी नमस्कार एक मुर्ती बाट तीन मुर्ती ब्रह्मा बिष्टों श स्रिष्टी गारें अभुल प्राणी स्रिष्टी गारन शाकसा एही कि बर दिन होत्यु भजानी बिन्ति गारे ब्रह्मा जिका प्रार्थाना रा आग्रहबुजी महादेवले आग्यांवकर्मान तीमी प्राणी शिष्टकार्ना सके भुली ब्रमानْ लाई दण्डवात ग दक्षन दिशामा यमपूरी नहिरित्य कोडमा कृष्णा बती पस्चिम दिशामा स्रधा बती इसान कोडमा येशो बती नामका पूरी हरू रचनागरे तेस्पजे स्थावर जंगम स्रिष्टी गरे अनी प्राणी स्रिष्टी गर्ने इच्छा भयो रा मल्ली चितावना अगस्त्य मुनीले स्वधे हे कुमार्जी हजुर को बचन रूपी अम्रित मेरू कान रूपी जीवरोली बराबर प्यूनम्याग दईछा चती खरपनी प्यूनम्यागी रहेको छा अब देव दानव पसु पक्षी मैनव कसर स्थिष्टी भये तियो सुनने इच्छा छ मु फिनाता कपिला कद्रु ना मनु यस्तास्त्री अत हत supplier धितिए गरहवाट स्थे जंप्राद्द क घर शुरहा चुद्धा याजि त्येत्य स्कोटी मेम सिवरोली जय मेर दन्व पसु पक्राम। प्रोध जन्में मनुका गरहवाट प्रामर्ग छेत्रिय बैश्यस्तुद इचार गर्ण थरी मनुष्य जन्में बलिष्ठार बिनेता गरहवाट अरुण गरुड सामपाती मयुर कोकिल चकेवा जीवन जीव मुनिया धोविनी राजमसाधी पक्षेरु जन्में कपिलाका गर अच्टा नाघरु जन्में ये शरी देवातारिशी यक्षे गंदर्वा किन्नर अफ्षरा नाग मनुषे पसुपक्षेरु श्रिष्टि भयको देखी प्रम्माले तिनी हरुलाई खाने आहारा धान जऊ तिला अनिक तरह का अंडर फल्मुल श्रिष्टि गरे ये मुने य अध्यन्त संख्षेप मा भने अरु पुराणबाट विस्तार ले बुजने छो ये श्रिष्टि का कुरा सुनाए अवक्य सुन्ने इच्छा भन भन्द अगस्ते मुनी भन्द छन हे कुमार कुन-कुन भुबन मा कुन-कुन देवता छन दिक्पाल कसरी भाई ये सुन्ने इ आयरित्या भुबन मा अन्या रिसिर अरु छन ये ती भुबन का कुडा कहें अब दिक्पाल भय का कुडा बंद शो काष्यब भुबन भन्द धि क्ष्यप रिषी आचोरा इंद्रली हिमालाय मा गई देरे काल शमन पठोर तपश्यागरे महाधे प्रसन्न भाई ये इंद् अग्नी कोण को दिक्पाल बनाई सुधाबती को अधिपति गढराई पठाए फिर Cyrus यत्य div से सई गरी तлекडल पश्चागरे अधिपति काराई पठाए परेर्य आरकोली गई तेसी घरी महाले पश्चागरे अधिपति गराई पठाए फेरी उनांचास बायूले गई तेसेगरी तपश्यागरे महादे प्रसन्न भई बरदान माग भन्दा ती बायूले हामी उनांचास जना एक उनसकुन रामी लाइ कोही न देखुन केवल सब्द मात्र सुनून बल मापनी कसाईले जितना सकुन भनी मागदा महादेव तथा अस्तो भनी बरदान दिये रव बायू नाम राखी बायब्यकोण को अधिपति गराई पठाए फेर यह उटाले गई तेसेगरी तपश्यागरे महादे फुषी भईर कूबेर नाम राखी उत्तर दिशाको दिक्पालर अलका पुरीको अधिपति गराई पठाए फेर को येसता बचन सुनी अगस्तमोनी बन्न हुन्चा, महादेव रशतिदेवीको बिभाफव वायको रशतिदेवीमार्दा उत्वादभव form, फेरी शतिदेवीमादेवको महादेव कि पत्नीक छरी भयने रश्तो कारण पड़ेरा, उन् czy मृत्यो भईयू। मुनिकु आग्याजानी प्रस्टन भयका कुमार जीले योकुरा तेस्रो अध्यायमा बढ़न गर्नेशु भन्नु भयो इती स्रिशकंद पुनाणे केदार खंडे मागमा हात्मे कुमारा अगस्ते सम्भादे स्रिश्वस्थानी प्रतकतायम दिख्पाला बढ़नम नाम दूतियो ध्याया हा ओम स्रिश्वस्थानी देभ्येई नम हाँ ओम उपनायतु मंगलंबह सकल जगन मंगलाल यह स्रीमान दिनकर किरण निवोधिता नबनालिन दलनिवेक्षण कृष्ण काली बर्सतु परजन्य प्रतिवी सश्य सालिनी देशुयम क्षोभरहितु ब्रह्मन संतु निर्भयाह अपुत्रह पुत्रिण संतु पुत्रिण संतु पौत्रिण निर्धनह सधनह संतु जीवंतु सरदाम सतं। तत्रैव गंगायमुनाच तत्र गुदावरी सिंदु सरस्वतीच। तिर्धानि शरवानि बसंती तत्र यत्राच्युतो दार कथा प्रसंग। या कुंदेंदुतु सारह रधवला या सुभ्रभस्त्राबृता या बीडाँ बरदंडमंडितकरा या स्वेतपदमासना या ब्रह्माचुत संकरप्रभृतिभिर देवहिसदाबंदिता सामांपातु सरस्वती भगबती निहिसेसजाट्या अपहा। काई नबाचा मनसेंद्रियर्वाव बुद्ध्यात्मनाबाव प्रकतिहिश्वभावाथ। करूमियद्यद्षकलंपरसमै नारायनाये तिसमर पयामी। ओम स्रीश्वस्तानि देब्बेई नमह। ओम